नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चैनल संस प्लेस में इस बड़े महां हम बात करनेंगे लॉजिस्टिक सेक्टर के टॉप फोर स्टॉक्स के बारे में किस स्टॉक में आपको इंवेस्ट करना चाहिए यह भी बताऊंगा यहां पर सबसे पाहला जो इस्टॉक है वह है ट्रांसपोर्ट कार्ट्रेशन आफ इंडिया लिम्टेट काफी बहतरीन स्टॉक है और इस स्टॉक में आप इंवेस्ट पर से लेकिन याद रहे यह एक स्मॉल कैप स्टॉक है स्मॉल कैप स्टॉक में इंवेस्ट करना काफी रिस्ट की होता है साथा रिटर्न भी अच्छा कासा मिलता है तो जितना इसमें रिस्ट की है उतना ज्यादा अच्छा रिटर्न भी आपको मिल सकता है तो इस दोनों बातों को आपको ध्यान रखना है अगर बात करें इसके तो यह company देखे फ्रेट यह company ट्रांसपोर्ट supply chain solution और ट्रांसपोर्ट through sea wage यह सारे work करती है तो यह company ऐसे भी काफी बहतरीन है आप इसके साथ जा सकते हैं लोग टर्म में अच्छा खासा return आपको मिल सकता है अगर बात करें पिछले तो यहाँ पर देख लिए 16,000% का return यह company द आती है तो वहाँ आपको invest करनी चाहिए तो ज्यादा better return आपको मिलेगा अगर बात करें इसके return on capital implied 14.9% dividend भी अच्छा खासा है 0.63% promoter solding 66.7% का है promote solding कोई भी से प्लिज नहीं है debt to equity की बात करें 0.22 का है debt to equity total debt की बात करें 255 करोर का debt है एक company के उपर और net profit की बात करें 147 करोर का net profit है और reserve की बात करें तो 1154 करोर का reserve एक company पास मतलब हर परामिटर्स पर यह company काफी बहतरीन है तो आप इस company के साथ जा सकते हैं उसके बात अगला है महिंद्रा logistics यह भी company market cap का 4077 क्रोर का market cap है current price की बात करें 568 रुपीज इसका current price है dividend yield की बात करें 0.44% का dividend yield है अगर बात करें capital implied return on capital implied 7.89% का है return on equity 5.39% का है promoters holding 58.3% का है percentage बिल्कुल 0 है अगर डेट की बात करें 0.47 का equity है total rate की बात करें 269 क्रोर का है और net profit की बात करें तो 30 क्रोर इसका net profit है तो यह company भी small cap है तो काफी छोटी है तो काफी रिस्त की भी है अगर साथ ही साथ अगर यहां से एक multi bagger बनाता है तो आपके investment को कई गुना कर सकता है और आप रिजर्व की बात है 496 क्रोर का reserve है और अगर हम बात करें यहां पर चार्ट का देखे चार्ट पर यह stock काफी वीक है अभी तक कोई खास momentum देखने नहीं मिला यहां से गिरावट आया था और गिरावट भी यह stock मादर 227 रुपी का सपास मिल ला था तो यह stock अभी तक कोई performance नहीं दिया है लेकिन अच्छे group महेंद्रा ग्रूप का यह company है तो हो सकता आने वाले समय परफॉर्म करें या आप इसे अभाइड भी करते हैं और जो stock है उसके साथ जा सकते हैं लेकिन हमने आपको फीचर माल्टी बैगर की बात किया तो फीचर में यह भी stock एक माल्टी बैगर रिटन देसकते हैं क्योंकि कापी अच 24.94 रुपीस का केरेंट प्राइस है की बात करेंगे 0.25 परसंट का डिबरेंगल है रिटन कैपल इंपलेइट फ्रफाइट पाइंट सेवन पाइंट पर सेटान का है प्रमुटी सोलिंग 75 परसंट का है प्लिज परसंटेज जीडिव है डेट फिक्विती के बात रहें तो पास दुआए दुटार के शक्राइब का जो एक्या टॉटर यहां पर डेटे कमपनी के पास पास मिनानीट तो ब्लकात है तो 600 के असपास कमपनी के पास एक्यूटी भी होगा तो 109 पास रेचोटीव जो कि एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न है और करेंट पाइस तो काफी हाई है फाइफ़ाइट रुपीज का और यहां पर रिटर्न भी काफी सॉलिड दिख रहा है तो इस तरह से हर प्रामीटर पर यह स्टॉक्स काफी खुब सूरत दिख रहा है आप लेकिन थोड काउंटर में अच्छा खासा रिटर्न दिया है अपनी इंवेस्टर को करेंट मार्के के एप 41,000 क्रोड का करेंट प्राइस 674 रुपीज का है डिफिनल की बात है 0.45 परसंट का डिफिनल है रिटर्न और कैपिल इंप्लाइब 7.5 परसंट का है डिटर्न इकुटी 4.9 परसं करीं है मतलब भरचल यह डेट फृी कमपनी 61.88 कर डेट है और निठ प्रोफित ऊस तरह से कंपनी काफी बेहत्रीन है और रिजर चांपनी के-पास तो मतलब ये कम्पनी काफी बेहत्रीन है और काफी सौलिड भी है और चार्ट की बात कई तो लोंग टर्म में काफि बहत्री चार्ट दिया है तो टोटल देटर की बात के लेट 290% का रिटर्ण दिया है इस कम्पनी ने बहतरीन और मल्टी बैगर रिटरन वाले स्टॉक्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए इस चैनल को लगाता देखते रहे हैं आपको ऐसे ही मल्टी बैगर स्टॉक्स मिलते रहेंगे तो उमीद करते हैं यह वीडियो हैलफुल लगा होगा वीडियो को लाइक और से करना है चलब अपनी बार आये हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है ऐसे एच पिस इंफर्मेटिव वीडियो देखने के लिए